भागलपुर के बबरगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत कुतुबगंज मोहल्ले में अपराधियों ने शुक्रवार की शाम एक युवक की उसके नानी घर में घुसकर गोली मारकर हत्या कर दी। मृतक की पहचान कोयली खुटाहा गांव निवासी किसान लटुरी यादव के 30 वर्षीय पुत्र पवन यादव के रूप में हुई है, जो जमीन कारोबार से जुड़ा हुआ था और पूर्व में प्रॉपर्टी डीलर अमरेंद्र सिंह की हत्याकांड में आरोपी भी था। पवन यादव को अपराधियों ने कुतुबगंज स्थित उसके नानी घर में घुसकर गोली मारी है, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि घटना के बाद आनन फानन में पवन यादव को इलाज के लिए भागलपुर सदर अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इधर बबरगंज एसएचओ की मौजूदगी में मृतक पवन यादव को चिकित्सकों ने मायागंज भेज दिया, जिसके बाद सबको पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल कॉलेज भेजा गया। इधर दबी जुबान में परिजनों ने प्रॉपर्टी डीलर अमरेंद्र सिंह के पुत्र मानस और उसके सहयोगियों पर पवन की हत्या करने का आरोप लगाया है, जबकि फिलहाल घटना को लेकर स्पष्ट रूप से कोई भी बात अब तक सामने नहीं आई है। वहीं फिलहाल पुलिस हत्याकांड की जांच और अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी में जुट गई है। वहीं घटना को लेकर कोयली खुटाहा के मुखिया देवेंद्र कुमार ने बताया कि पवन के पिता खेती किसानी करते थे, जबकि मृतक जमीन कारोबार से जुड़ा था और अपने नानी घर में रहता था, जबकि घटना के वक्त वह घर पर अकेला था और सो रहा था, तभी अपराधियों ने उसके सिर में गोली मार दी।
हमारे पंचायत के कोयली खुटा निवासी पवन यादव की आज दिन दहाड़े बबरगंज थाना के पास एक घर में घुस करके अपराधियों ने गोली मार दी और उनका स्पॉट डेथ हो गया।
क्या करते थे वो?
उनके पिताजी काफ़ी गरीब हैं, खेती किसानी करते हैं और ये कहीं कहीं पे छोटा मोटा ज़मीन उमीन में कारोबार में रहते थे।
तो गोली मारने वाले का कहीं कोई क्या कनेक्शन कुछ रहा हो या क्या कारण हो?
अभी तक तो कुछ भी नहीं, चूँकि कुछ ही पहले, कुछ ही समय पहले हुआ है, इसलिए कुछ ऐसा पता नहीं चल पा रहा है कि किसने ऐसा किया।
लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर चुनाव आयोग के निर्देश पर भागलपुर जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिलाधिकारी कार्यालय में 28 मार्च से 4 अप्रैल गुरुवार तक प्रत्याशियों के द्वारा नामांकन पत्र दाखिल किया गया। वहीं शुक्रवार को नामांकन पत्र की स्क्रूटनी की गई, जिसमें भागलपुर लोकसभा क्षेत्र से नामांकन पत्र दाखिल करने वाले कुल 21 में से 8 प्रत्याशियों का आवेदन कागजात की गड़बड़ी एवं कमी के कारण अवैध घोषित कर छंटनी कर दी गई। बता दें कि भागलपुर में मुख्य मुकाबला एनडीए और महागठबंधन के प्रत्याशियों के बीच है, जबकि इसके अलावा बीएसपी समेत कई अन्य पार्टियों के साथ निर्दलीय प्रत्याशी ने भी जिला निर्वाचन पदाधिकारी के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया था। इधर नामांकन पत्र की स्क्रूटनी के बाद रूपम देवी, सिकंदर तांती, सुबोध मंडल, पिंटू कुमार गुप्ता, प्रेम कुमार, मनोहर प्रसाद सिंह, घनश्याम कुमार और रामलगन राय का नाम लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों की सूची से बाहर हो गया, जिससे प्रत्याशियों में मायूसी का माहौल है। वहीं नामांकन पत्र दाखिल करने वाले प्रत्याशी एनडीए जदयू के अजय कुमार मंडल, महागठबंधन कांग्रेस के अजीत शर्मा, बीएसपी की पूनम सिंह, अजय कुमार राय, दीपक कुमार सिंह, छोटेलाल कुमार, दीपक कुमार, दयाराम मंडल, मुकेश कुमार, ओम प्रकाश पोद्दार, उमेश प्रसाद यादव, हरे राम यादव और रमेश टुड्डू लोकसभा चुनाव में अपनी दावेदारी पेश कर सकेंगे। बता दें कि 8 अप्रैल को नामांकन वापस लेने की अंतिम तिथि है, जबकि इसके बाद जिला निर्वाचन कार्यालय में प्रत्याशियों को जरूरी दिशा निर्देश के साथ पार्टी और चुनाव सिंबल दिया जाएगा। वहीं राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी के अलावा कई छोटी छोटी पार्टियां समेत निर्दलीय उम्मीदवारों ने भी देश और भागलपुर के विकास के लिए चुनावी मैदान में अपनी किस्मत आजमाने और जीतने का दावा किया। इधर लोकसभा आम चुनाव 2024 को लेकर आदर्श आचार संहिता के तहत समाहरणालय और निर्वाचन कार्यालय समेत जगहों पर धारा 144 लागू की गई है, जिससे चुनाव की तैयारी या मतदान के दौरान कोई अव्यवस्था की स्थिति उत्पन्न नहीं हो। लोकसभा आम निर्वाचन 2024 को लेकर शुक्रवार को स्वीप के तहत एनसीसी कैडेट के द्वारा स्वतंत्र, निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण मतदान संपन्न कराने के लिए मतदाता जागरूकता रैली निकाली गई। इस दौरान गर्ल्स एनसीसी कैडेट के द्वारा मतदाताओं को शत प्रतिशत मतदान करने के प्रति रैली के माध्यम से जागरूक किया गया। वहीं भागलपुर के एसएम कॉलेज से निकाली गई रैली तिलका मांझी चौक समेत कई चौक चौराहों से गुजरी और लोगों को मतदान करने के लिए जागरूक किया गया। रैली में काफी संख्या में एनसीसी कैडेट ने वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम, चुनाव का पर्व देश का गर्व, मेरा पहला वोट देश के लिए जैसे कई नारे भी लगाए। इसके अलावा सैंडिस कंपाउंड में एनसीसी कैडेट ने मतदाता जागरूकता फैलाने की रणनीति पर विचार विमर्श भी किया और भागलपुर के फर्स्ट टाइम वोटर और युवाओं को मतदान के लिए जागरूक करने का संकल्प भी लिया। कार्यक्रम में स्वीप कोषांग के पदाधिकारी, जिला स्वीप आइकन अजय अटल समेत काफी संख्या में गर्ल्स एनसीसी कैडेट मौजूद रही। वहीं इस रैली के माध्यम से एनसीसी कैडेट ने लोगों को मतदान के महत्व के बारे में जागरूक करने का सराहनीय प्रयास किया। भागलपुर जिले के सुल्तानगंज प्रखंड के नवादा पंचायत शाहाबाद चौक पर हाई मास्ट लाइट लगाया गया। इस हाई मास्ट लाइट के लगने से ग्रामीणों में खुशी की लहर है। पंचायत की मुखिया वंदना रानी ने बताया कि हाई मास्ट लाइट लगने से गांव में रात में भी उजाला रहेगा। इससे ग्रामीणों को आवागमन में काफी सुविधा होगी और सुरक्षा भी बढ़ेगी। उन्होंने सांसद गिरधारी यादव को इस कार्य के लिए धन्यवाद भी दिया। इधर ग्रामीणों ने भी हाई मास्ट लाइट लगने पर सांसद को धन्यवाद दिया है। उन्होंने कहा कि सांसद ने गांव के विकास के लिए कई महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। साथ ही लोकसभा चुनाव में भारी बहुमत से जीत होने की शुभकामनाएं भी दी है। इस दौरान दर्जनों ग्रामीण मौजूद रहे।